Hello students, welcome to India education hub. मैं दीपशिखा स्वागत करती हूँ आपका दोस्तों। इस वीडियो में हम बहुत ही खास चीज़ पे डिस्कस करने वाले हैं। आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम टेस्ट की जो है पूरी जानकारी यहाँ मिलने वाली है और हम कोर्स की बात कर रहे हैं बी फार्मा, बी ओ टी और बी पी टी की। दोस्तों, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम कंप्लीट हो चुके हैं और इस बार ये एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया गया था एन टी ए के द्वारा। पर क्या आपको पता है जो यहाँ पर आपके कोर्स हैं बी ओ टी, बी पी टी, ये विभिन्न कोर्स एंट्रेंस एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाते हैं खुद बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी द्वारा। तो आइए चलते हैं। सबसे पहले आपकी जो डेट है एंट्रेंस एग्ज़ाम की वो संडे को निर्धारित की गई है और ये आपके एंट्रेंस होने वाले हैं दिसंबर में, तो आप सभी लोग रेडी हो जाइए। वैसे तो आप सभी बहुत पहले से इंतज़ार कर रहे थे, तो लीजिए आपके सामने पूरा मैंने ब्रोशर डाउनलोड किया है और इसमें जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो एंट्रेंस टेस्ट मैंने बता ही दी है। वेन्यू ऑफ एंट्रेंस टेस्ट आपका जो है वाराणसी में ही होगा और एग्ज़ाम ऑफलाइन होगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि आपके ऑनलाइन फॉर्म कब से आ रहे हैं। तो यहाँ पर तारीख दी हुई है तीस तारीख, आपका जो है तीस तारीख से आपकी ये फॉर्म आ रहे हैं, इसको आप अच्छे से फिल कर लीजिएगा। लास्ट डेट सबमिशन का दिया हुआ है उन्नीस ग्यारह। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसमें मैं आगे आपको बताने वाली हूँ कि आपकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कौन-कौन से सब्जेक्ट होने चाहिए आपके पास और इसके अलावा आपकी जो मेरिट लिस्ट तैयार होती है वो किस बेस पर होती है, ये सभी इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए ताकि आपको कोई समस्या का सामना ना करना पड़े। तो एंट्रेंस एग्जाम की जो आपकी फ़ीस है वो है बारह सौ रुपये for general and OBC candidates और बाकी जो सारे कैंडिडेट्स हैं like S C, S T, P C, E W S, इनके लिए नौ सौ रखी गई है। तो यहाँ पर सबसे पहले बी फार्मा में देखते हैं तो आपके जो एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट है वो है कि आप ट्वेल्थ पास आउट होने चाहिए। अगर आप जनरल या ओबीसी से हैं तो आपके कम से कम फिफ्टी परसेंट होने चाहिए मार्क्स और एस सी एस सी कैंडिडेट्स के लिए फोर्टी परसेंट निर्धारित किया गया है। ये कोर्स आपका चार साल का होता है। सीट देखिए थर्टी सेवन सीट है और यहाँ पर मंथली सॉरी ईयरली अगर हम बात करें तो पचास हज़ार आपका कोर्स फीस है। चलिए आगे बढ़ते हैं। जो हमारा नेक्स्ट कोर्स है वो है बी ओ टी, ठीक है। इसमें भी वही सेम चीज़ें हैं आपकी कि आपका जो है ट्वेल्थ कंप्लीट होना चाहिए, fifty percent for general and OBC candidates and ST के लिए फोर्टी परसेंट है। ये सभी चीज़ें आपको सेम देखने को मिलेंगी सभी कोर्सों में। हाँ, यहाँ पर अलग देखने को मिलता है वो है सीट, ठीक है, पच्चीस सीटें यहाँ पर इस कोर्स के लिए हैं और फीस आपकी दिख रही होगी आपको। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पर है जो स्टूडेंट्स अधिकतर पूछते हैं वो है आपके क्वेश्चन पेपर वो किस लैंग्वेज में होंगे। तो क्वेश्चन पेपर आपके दोनों लैंग्वेज में है, हिंदी और इंग्लिश में। और फॉर्म को आपको काफ़ी ध्यान से भरना है। यहाँ पर एक चीज़ दी हुई है कि अगर आप फॉर्म में कोई भी गलती करते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आप किसी भी जो सेक्शन को खाली मत छोड़िएगा, जैसे कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया या आपने किस बोर्ड में आपने जो है कितना मार्क्स प्राप्त किया है, ये सब आपको फिल करना है अच्छे से, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। एलिजिबिलिटी के लिए आप जो है the candidate should be Indian, ये तो कॉमन सी बात है। एज की बात करें तो ये सेवनटीन से लेकर ट्वेंटी फाइव तक है आपकी एज।
उसके अलावा यहाँ पर एक चीज़ ये भी दी हुई है जो मैं आपको बता देती हूँ कि अगर आपकी एज 18 से कम है तो यहाँ पर आपको अपने पेरेंट्स की इन्फॉर्मेशन देनी होगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। यहाँ पर क्वालिफिकेशन के बारे में मैंने आपको पहले ही ऊपर बता दिया था कि आपकी क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए और इसके साथ ही आपके जो सब्जेक्ट है वो होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी और इंग्लिश, ये आपके सब्जेक्ट होने चाहिए। नेक्स्ट हमारा यहाँ पर जो बात है वो है सीट को लेकर। यहाँ पर देख सकते हैं बी फार्मा में आपकी जो सीटें दी हैं वो थर्टी सेवन है, बीओटी के लिए सीट है ट्वेंटी फाइव, बीपीटी के लिए सीट है ट्वेंटी फाइव। और यहाँ पर कैटेगरी वाइज जैसे कि मेल फीमेल के लिए या फिर ऐसे ऐसे कैंडिडेट वाइज यहाँ पर आप अपनी सीट देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी इस छोटी सी वीडियो में मैंने आपको पूरी बा-, बात जो है बताने की कोशिश की है। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि आपकी मेरिट लिस्ट तैयार कैसे होती है। तो चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो उसमें एक होता है न्यूनतम आपका मार्क्स तो होना ही चाहिए। तो जितने भी कैंडिडेट हैं उनका फिफ्टी परसेंट होना चाहिए और ऐसे कैंडिडेट के लिए फोर्टी परसेंट आपका न्यूनतम जो है क्वालिफिकेशन होना चाहिए। आप वो मार्क्स को उतना तो पास कर ही सकते हो, उतने क्वेश्चन आपको तो अटेम्प्ट होने चाहिए, तभी आपका जो है ओमारा शीट चेक होगी, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद जो आपकी मेरिट लिस्ट तैयार होती है तो सबसे पहले देखा जाता है कि आपकी जो जियोलॉजी में है वो कितने आपके मार्क्स आ रहे हैं। जियोलॉजी के बाद अगर हम सेकंड बात करें तो बॉटनी के मार्क्स आपके काउंट किए जाते हैं। थर्ड पर आता है केमिस्ट्री और फोर्थ पर आता है फिजिक्स। ये होता है एक तैयार करने का तरीका आपका मेरिट लिस्ट। अगर वहाँ पर भी सभी के मार्क्स सेम हो जाते हैं, मान लीजिए किन्हीं दो स्टूडेंट में सभी के मार्क्स सेम हैं, तो अब आप ये सोचेंगे कि उन दोनों में से किसका एडमिशन होगा। तो लास्ट टाइम पर जो एडमिशन होता है जिसका उम्र ज़्यादा होती है, एज ज़्यादा होती है, सीनियर एज की, उसे जो है रैंक हाई मिलती है। इस तरह से आपका ये पूरा एडमिशन प्रोसेस होता है। तो आई होप यहाँ पर आपको जो है फुल इन्फॉर्मेशन मिल गई होगी। अगर इसके बावजूद आपके मन में कोई डाउट है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको ये भी बता दूंगी कि आपको ओएमआर शीट कैसे भरनी है और इस, इससे अधिक जानकारी अगर आप पाना चाहते हैं तो आगे और भी वीडियो आने वाली हैं। तो चैनल को हमारे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, जहां पर आपको बी एच यू एंट्रेंस से रिलेटेड लगातार अपडेट हम आपको पहुंचाते रहते हैं। तो थैंक्स दोस्तों, वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा अपने सभी दोस्तों के साथ। नमस्कार और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।